इसमें हम लोग करेंगे chapter 1 का exercise 1.1 question number 4 question number 4 हम से कह रहा है कि insert 3 rational number between 1 by 3 and 4 by 5 and arrange in descending order तो rational number हमारे p by q के form में होते है p और q integers होते है p and q are integer और जो q होता है वो 0 के बराबर नहीं होता है तो जो हमारे यहां पर 2 rational number है वो 1 by 3 और 4 by 5 है तो इसके बीच में हमें 3 rational number निकालना है तो पहले हम लोग इसे by taking LCM and rationalizing इन दोनों number को LCM लेंगे इसका 1 by 3 plus 4 by 5 divided by 2 is equals to 3 और 5 का LCM 15 होता है यहां पर आजाएगा 5 plus 12 divided by 2 यह हो जाएगा 17 by 2 इधर ऊपर चला जाएगा तो 15 के साथ multiply होके 30 आएगा 17 by 30 यह हमारा पहला rational number है इसी तरीके से हम लोग तीसरा भी निकाल लेंगे इसी तरीके से हम लोग तीसरा भी निकाल लेंगे तो इसमें भी हम लोग करेंगे by taking LCM and by taking LCM and rationalizing इसमें हम लोग 17 by 30 और 4 by 5 को लेंगे इसको 2 से डिवाइड करेंगे यह आएगा 30 और 5 के LCM होगा 30 इदर आजाएगा 17 plus 24 divided by 2 यह आजाएगा 41 अपन 30 into 2 41 अपन 60 यह हमारा तीसरा rational number है और अब हमें अपने जो यह तीन rational number निकालें इन सब को अम लोग को descending order में लगाना है तो यह होगा 4 by 5,41 by 60,17 by 30,27 by 60,1 by 3 आजे एंजर निकालें 2 2 4 8